तो आज हम बात करेंगे SSC CGL के बारे में, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके आंसर की आपको कब तक देखने को मिलेगी और आपके नॉर्मलाइजेशन में आपको कितना स्कोर बढ़ने को मिल सकता है और कितना कम या फिर कितना ज़्यादा, वो मैं आपको प्रूफ के माध्यम से आपको अपडेट दूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और आपको कौन सी शिफ्ट को फायदा होगा वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखते हैं किन शिफ्ट वालों को ज़्यादा अच्छा बेनिफिट मिलेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं, सबसे पहले हम आंसर की को लेकर अगर बात करें तो आपके आंसर की जो आपके आने के चांस है वो है आपके यानी कि 27 जुलाई को आपके एग्जाम समाप्त होंगे, तो उसके लगभग 7 या 8 दिन बाद आपके आंसर की जारी हो जाएगी, यानी कि 5 अगस्त से लेकर 10 अगस्त के बीच में आपके कभी भी आपके आंसर की जारी हो सकती है। पॉसिबिलिटी आपके यही है कि 5 अगस्त के आसपास ही आपके लगभग जारी होने के चांस बनेंगे। तो आंसर की के बारे में आपको पता चल चुका है। अभी हम देखते हैं कि आपके स्कोर यानी कि जब आपके नॉर्मलाइजेशन होगा तो इसमें कितना स्कोर आपके बढ़ेगा। देखो जिस किसी के लगभग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे paper one one sixty one score जिसके बनाता रो स्कोर आपके बनाता कोई कैंडिडेट है, और इसके लगभग आपके नॉर्मलाइजेशन होने के बाद आपके 184 आपके उसके स्कोर हो गया, यानी कि 22-23 नंबर उसके बढ़ गए नॉर्मलाइजेशन होने के बाद, क्योंकि या तो इसकी शिफ्ट बहुत ही डिफिकल्ट होगी जिस कारण इसको लगभग स्कोर बहुत ही अच्छा देखने को मिला और इसकी एक्यूरेसी भी लगभग बहुत ही बढ़िया होगी, जिस कारण इसको बहुत ही नॉर्मलाइजेशन में स्कोर बढ़ने को देखने को मिला है। और किसी किसी के लगभग स्कोर में बहुत ही कम यानी कि बढ़ोतरी होती है, यानी कि 2 या 3 नंबर भी होते हैं, तो वो ये कारण है कि या तो उनकी शिफ्ट ईजी होती है या फिर उनकी एक्यूरेसी भी लगभग बहुत ही कम होती है, जिस कारण लगभग उनका नॉर्मलाइजेशन में स्कोर बहुत ही कम बढ़ पाता है। तो यही इसका मुख्य कारण है कि ज़्यादा नंबर कैसे बढ़ते हैं और कम नंबर कैसे बढ़ते हैं। जिनके लगभग शिफ्ट हार्ड है और वो एक्यूरेसी के साथ लगभग क्वेश्चन ज़्यादा अटेम्प्ट करते हैं तो उनके लगभग स्कोर बहुत ही ज़्यादा बढ़ता है, और जिनकी शिफ्ट ईजी होने के कारण फिर भी वो लगभग क्वेश्चन कम अटेम्प्ट कर पाते हैं और उनकी एक्यूरेसी भी अच्छी नहीं होती, तो उस कारण उनके लगभग यानी कि नॉर्मलाइजेशन में उनके स्कोर इतना नहीं बढ़ पाता। तो इन ये अपडेट मैंने आपको बता दी है। आगे मैं नेक्स्ट वीडियो आपको कट ऑफ को लेकर बताने वाला हूँ, तो जल्दी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे जिससे आपको आगे की अपडेट मिलती रहेगी। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।